हेलो गाइस, मेरा नाम है विजय और आप देखें मेरा YouTube channel InfowithVijay। तो इस video में गाइस हम स्टार्ट करेंगे हमारी इस online Logo Quiz application का बैकएंड को डेवलप करना, यानी हम Firestore से अपनी इस application को कनेक्ट करेंगे। So let's get start with this video. तो सबसे पहले आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे अपना प्रोजेक्ट ओपन कर रखा है और आपको अपने ब्राउजर को ओपन करना है एंड then आपको अपना एक ईमेल अकाउंट लॉगिन कर लेना है और साथ के साथ आपको अपने Android Studio के अंदर भी अपना एक ईमेल अकाउंट लॉगिन कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक नया ईमेल अकाउंट क्रिएट किया है एंड then उसको मैंने Android Studio के अंदर लॉगिन कर दिया है। तो जो भी आपका डिफॉल्ट ब्राउजर होगा, जब आप ऐड साइन इन पे क्लिक करोगे, यानी साइन इन पे क्लिक करोगे, जो कि यहाँ पे एक बटन आएगा, तो तैसे ही आपका एक ब्राउजर ओपन हो जाएगा, जो भी आपका डिफॉल्ट ब्राउजर होगा तो वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको अपना पासवर्ड सेट करना है, मीन्स जो पासवर्ड आपने क्रिएट करा अपने जीमेल अकाउंट को क्रिएट करते हुए उसको एंटर करना है एंड then simply आपका यहाँ पे Android Studio कनेक्ट हो जाएगा और आपको इस तरीके का एक वेब पेज डिस्प्ले हो जाएगा कि आप क्लाउड प्लेटफॉर्म यूज करना चाहते हो गूगल का या फिर Firebase. So use your account to log into Android Studio and unlock the following service for your Android app. तो आप Android Studio का यूज करके इन दोनों ही सर्विसेज का यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे हम सिंपली क्या करेंगे, टूल्स में जाएंगे एंड then यहाँ पे आप देख सकते हो Firebase का ऑप्शन आ रहा है। तो सिंपली आप यहाँ पे Firebase पे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक असिस्टेंट ओपन हो गया है एंड then इसको मैं यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ क्योंकि हमारा ये है, इसको ताकि थोड़ी सी कम यहाँ पे स्पेसेस यूज हो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे डिफरेंट काइंड्स ऑफ जो ऑप्शंस हैं जो Firebase प्रोवाइड करता है, यानी जो फंक्शंस हैं Firebase के या फीचर्स आप कह सकते हो, वो सारे के सारे यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। तो हमें यहाँ पे चाहिए Firestore की, एक्चुअली हमें यहाँ पे यूज करना है। तो हम यहाँ पे read and write documents with cloud Firestore करेंगे। तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करता हूँ एंड then यहाँ पे मुझे कनेक्ट टू Firebase पे क्लिक करना है। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे किया तो आप देख सकते हो जो मेरा डिफॉल्ट ब्राउजर ओपन था वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। एंड then यहाँ पे आप देख सकते हो कंसोल आ चुका है जो कि Firebase का जो कि डैशबोर्ड है वो यहाँ पे आ चुका है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरा जो पुराना जो अकाउंट है, जो कि मेरे चैनल का अकाउंट है, वो यहाँ पे यूज हो रहा है। तो इसे मैं यहाँ से लॉग आउट कर दूंगा बिकॉज मैं इस पे नहीं चाहता अपना यहाँ पे फीचर। तो यहाँ पे मैं साइन आउट कर देता हूँ सारे के सारे अकाउंट अपने। And then you can see यहाँ पे सभी के सभी जो अकाउंट है वो यहाँ पे साइन आउट हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैं एक अकाउंट अपना साइन इन करूंगा जो कि मैंने ये वाला क्रिएट किया है। एंड देन सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा बिकॉज यहाँ पे मैंने मल्टीपल अकाउंट लॉग इन कर रखे हैं, दैट इज द रीजन। तो कोई कंफ्यूजन ना क्रिएट हो इसीलिए मैंने यहाँ पे एक्चुअली अपना एक अकाउंट लॉग आउट कर दिया है। अब वापस अपने आप को Android Studio पे आना है। जिस अकाउंट से आपने लॉगिन किया है अपने Android Studio में, आपने बस एक क्रॉस चेक करना है कि आपने उसी सेम अकाउंट से लॉगिन करना अपने ब्राउजर में। तो एलियन बॉय नाम की जो आईडी मैंने बनाई है उसी से ही मैंने इस पर लॉगिन कर रखा है। एंड देन अगेन वही आपको सेम चीज करनी है, आपको Firebase का जो टूल्स है इस पर क्लिक करना है, यहाँ पे Firebase पे जाना है।
एंड यहाँ पे आपको सिंपली जो भी आपको फीचर यहाँ पे यूज़ करना है उसका हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो हमारे को Firestore database को यूज़ करना है, तो उसके लिए सबसे पहले हमारे को कनेक्ट करना होगा Firebase से। तो यहाँ पे हम सिंपली इस पर क्लिक करेंगे कनेक्ट टू Firebase, तो लॉन्च कर देगा कंटेंट वेब फ्लो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कंटेंट वेब फ्लो लॉन्च हो चुका है। तो यहाँ पे Firebase टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हो जब ये पहली बार आप यहाँ पे लॉन्च करते हो एक नए ईमेल अकाउंट में तो टर्म्स एंड कंडीशंस आती है जो कि पिछली बार नहीं आई थी क्योंकि वो मेरा पुराना अकाउंट था। तो यहाँ पे आपको उस पर टिक करना है और चेक बॉक्स पे, और यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। एंड then यहाँ पे हम पहली बार एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम यहाँ पे सिंपली क्लिक करेंगे create a project. Online logo quiz इसका नाम होने वाला है, तो यहाँ पे मैं स्पेसिस दे देता हूँ। एंड then यहाँ पे मैं I accept the Firebase terms, और इसके बाद सिंपली यहाँ क्लिक करता हूँ मैं कंटिन्यू पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इनेबल गूगल एनालिटिक्स वगैरह जो भी आपको यहाँ पे फीचर्स यूज करते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। देन कॉन्फ़िगर गूगल एनालिटिक्स कहाँ आप स्टोर करना चाहते हो, यूनाइटेड स्टेट्स, तो यहाँ से आप इंडिया भी सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे इंडिया का भी ऑप्शन आएगा। तो अगर यहाँ पे मैं इंडिया टाइप करूँ तो एक्चुअली यहाँ पे आ नहीं रहा है इंडिया, तो हमें स्क्रॉल करना ही होगा। तो इंडोनेशिया, ये रहा हमारा इंडिया, तो ये यहाँ पे हमारा इंडिया आ गया है। Share your analytics data with Google to improve product, तो ये वाला फीचर यहाँ पे यूज नहीं होगा। एंड देन इसके बाद यहाँ पे हम I accept the Google analytics terms, इसके बाद हम सिंपली क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे। अब देन यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा, देन हमारा यहाँ पे जो प्रोजेक्ट है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। तो ये जो प्रोसेस है ये एक्चुअली में आपकी इंटरनेट स्पीड पे भी डिपेंड करेगा कि कितना टाइम लेगा ये एक्चुअली में इस प्रोजेक्ट को क्रिएट करने में। और अगर सेम नाम का या सेम एस एच ए की नाम का अगर आपका प्रोजेक्ट एग्जिस्ट करता होगा तो ये आपको यहाँ पे एरर भी प्रोवाइड कर देगा। ओके, तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा प्रोजेक्ट है वो यहाँ पे सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। तो सिंपली इस पे हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे and then you can see यहाँ पे अब हमारा ये जो प्रोजेक्ट का जो डैशबोर्ड है वो यहाँ पे लॉन्च हो चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अब क्योंकि हमने Android Studio से लॉन्च किया था इस Firebase को for the creation of the project, then आप यहाँ पे देख सकते हो ये Android Studio से कनेक्ट करने की कोशिश करेगा। तो अभी भी पे लॉन्चिंग वेब कंटेंट फ्लो यहाँ पे आ रहा है, तो यहाँ पे सिंपली आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। It's ready, it's has been created in the Firebase. तो कंटिन्यू पे आप क्लिक करोगे मींस कनेक्ट पे, तो your Android Studio project is connected to your Firebase Android app. तो अगर हम यहाँ पे देखें तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये कनेक्टेड लिखा आ रहा है। एंड अगर आपने चेक करने की क्या वाकई में हमारा यहाँ पे प्रोजेक्ट जो है वो कनेक्ट हो चुका है, तो आप यहाँ पे प्रोजेक्ट पे क्लिक करोगे और यहाँ से इसको एक्सपेंड करके सबसे पहले यहाँ पे आप इसको प्रोजेक्ट पे चेंज कर दोगे, यानी Android से हमने चेंज कर दिया इसको प्रोजेक्ट लेवल डायरेक्टरी में। यहाँ पे हम ऐप को एक्सपेंड करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो Google service dot JSON file यहाँ पे आ चुकी है। तो ये यहाँ पे पहले फाइल प्रेजेंट नहीं थी, ये एक्चुअली में Firebase की फाइल है। एक और चेंज मैं आपको बताना चाहता हूँ जो हमारे को यहाँ पे प्रोजेक्ट में हुआ होगा वो ये है कि हम जब बिल्ड आउट ग्रेडल पे जाएंगे तो सबसे पहले मैं इस असिस्टेंट को यहाँ पे छोटा कर देता हूँ थोड़ा सा, जो विंडो है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारे को एक डिपेंडेंसी भी ऐड हुई होगी। तो अभी यहाँ पे फिलहाल डिपेंडेंसी ऐड नहीं हुई है।
वो हमारे को यहाँ पे ऐड करनी पड़ेगी, क्योंकि लेटेस्ट Firebase यहाँ पे जो आ चुका है इसके अंदर डिपेंडेंसी ऐड नहीं हुई है, क्योंकि अभी हमने सिर्फ कनेक्ट किया है। तो अब हमारे को यहाँ पे firestore की डिपेंडेंसी को भी ऐड करना होगा, तो वो डिपेंडेंसी हम यहाँ पे ऐड करते हैं। एंड then हम यहाँ पे थोड़ी सी पुरानी डिपेंडेंसी यूज़ करेंगे, बिकॉज क्योंकि जो नई वाली डिपेंडेंसी है firestore की उसमें कुछ प्रॉब्लम्स है, उसमें हमारा जो स्प्लैश स्क्रीन के अंदर वाला कोड होता है वो वर्क नहीं करता। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं add cloud Firestore to your app पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको ऐड करूंगा तो आप देख सकते हो ये सारी चेंजेस होंगी हमारी इस पर्टिकुलर application के अंदर। प्लगइन एक अप्लाई होगा एंड देन यहाँ पे एक इम्प्लीमेंटेशन होएगी डिपेंडेंसी की, जिसका वर्जन है 21.4.0। एंड देन यहाँ पे आप देख सकते हो एक गूगल की जो सर्विस है वो भी ऐड होएगी। तो यहाँ पे एक्सेप्ट चेंजेस पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो अब इसको हम यहाँ पे असिस्टेंट को फिर से यहाँ पे छोटा कर देते हैं और यहाँ पे अभी फिलहाल चेंजेस जो हो चुकी हैं तो ये यहाँ पे चेंजेस हो चुकी हैं शायद से। तो ओके अप्लाई सजेशन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारा जो ग्रेडल का जो सिंक है वो स्टार्ट हो चुका है। देन आप यहाँ पे देख सकते हो एक नया वर्जन भी आ चुका है firestore का। तो हमारे को यहाँ पे अभी इस वर्जन को डिग्रेड करना होगा। तो पहले मैं आपको पूरे का पूरा सोर्स कोड एक बार टाइप करके दिखाऊंगा, देखते हैं कि क्या पता वो जो प्रॉब्लम थी वो उस वर्जन में चेंज हो गई होगी। क्योंकि जब मैंने ये स्टार्ट किया था तो मैंने 16 पॉइंट कुछ वर्जन से शुरू किया था, तो उसमें जो मेरा कोड था वो प्रॉपरली वर्क कर रहा था। बट जब मैंने इस कोड को अपडेट किया लाइक इन वर्जन ऑफ 18, जब सब कुछ मतलब कि जब firestore का वर्जन 18 आया तो उस समय मेरा जो सोर्स कोड था वो वर्क नहीं कर रहा था, यानी जो फैचिंग थी वो एक्चुअली में काम नहीं कर रही थी। So that is the reason कि यहाँ पे मैं पहले इस वर्जन में पूरा सोर्स कोड टाइप करूँ, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो हम इस डिपेंडेंसी को थोड़ा सा पीछे करेंगे, मीन्स इसका वर्जन जो है वो हम डिग्रेड करेंगे। तो अब गाइस हमारे को यहाँ पे अपना Firebase का database क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे बिल्ड पे आपको क्लिक करना है, जो कि पहला ऑप्शन है इस कंसोल के अंदर, और यहाँ पे आपको firestore database पे क्लिक करना है। जैसे firestore database पे क्लिक करोगे देन यहाँ पे आपको क्रिएशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा firestore database का। तो ये आपका इस क्लाउड firestore database, आप यहाँ पे ये सब चीज़ें देख सकते हो अगर आप पहली बार देख रहे हो तो। यहाँ पे आप इन सब चीज़ों को रीड और देख सकते हो, video देख सकते हो। तो यहाँ पे हमें क्रिएट करना होगा database पे, इस पे क्लिक करते हैं। तो स्टार्ट इन प्रोडक्शन मोड पे हम क्लिक करेंगे एंड देन नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। एंड देन यहाँ पे जो लोकेशन है वो हम यहाँ पे, एंड देन यहाँ पे हमारे को जो हमारा जो database का जो स्टोरेज है उसकी जो क्लाउड स्टोरेज बकेट है वो हमारे को यहाँ पे स्पेसिफाई करनी है उसकी लोकेशन। तो ये एक बार हमने अगर स्पेसिफाई कर दी तो ये चेंज नहीं हो सकती। तो जितना पास आपका यहाँ पे होगा उतना ही आपका यहाँ पे फास्ट जो application है वो वर्क करेगी। तो हमारे यहाँ पे जो पास है आई थिंक जो डिफॉल्ट वाला वो यही है यूएस सेंट्रल, तो मैं इस पर ही रहने देता हूँ डिफॉल्ट पे। एंड देन यहाँ पे इनेबल पे क्लिक करता हूँ। Then provisioning cloud Firestore. अब यहाँ पे जो हमारा firestore database है अब वो क्रिएट हो रहा है। पहले हमारी जो Firebase के ऊपर ऐप थी वो क्रिएट हो रही थी जो कि वेब ऐप थी, एंड देन यहाँ पे अब हमारा जो firestore है वो क्रिएट हो रहा है।
तो ये भी एक्चुअली में थोड़ा इंटरनेट की स्पीड पे ही डिपेंड करेगा आपका। तो यहाँ पे मैंने यूएस सेंट्रल एक्चुअली में सेलेक्ट किया है, जो कि डिफ़ॉल्ट मैंने सेट कर दिया है। तो डिपेंडिंग अपॉन जितनी स्पीड होगी हमारे इंटरनेट की, उस हिसाब से यहाँ पे क्रिएट होगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये हमारा यहाँ पे फायर स्टोर डेटाबेस क्रिएट हो गया है, जो कि कुछ हद तक मोंगो डीबी जैसा दिखता है, जिसके अंदर एक कलेक्शन होती है और एक डॉक्यूमेंट स्टार्ट होता है। तो कुछ इस तरीके का है। सबसे पहले हम यहाँ पे रूल्स स्पेसिफाई करते हैं, किस किस के अंदर हमारे रीड राइट की परमिशन होने वाली है। तो आपको यहाँ पे सिंपली इसको चेंज करके कर देना है ट्रू तो इसे हम ट्रू कर देंगे एंड देन पब्लिश पे क्लिक करेंगे। तो एनीवन कैन रीड और राइट बाद में हम इसे चेंज कर सकते हैं। It's totally up to you and then वापस आते हैं हमारे यहाँ पे लाइक क्लाउड फायर स्टोर पे और यहाँ पे हमारा डेटा तो यहाँ पे हमारे को अभी डेटाबेस को क्रिएट करना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक छोटी सी एक फ़ाइल बनाई थी, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जिससे आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि क्या एक्चुअल में हम करेंगे और किस तरह से हम यहाँ पे डेटाबेस को क्रिएट करेंगे, ताकि आपको ज़्यादा कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि जो पहली बार डेटाबेस को देखता है, उसे काफ़ी यहाँ पे प्रॉब्लम होती है। दैट इज़ द रीज़न कि यहाँ पे मैं आपको शुरुआत में थोड़ी सी चीज़ें बता देता हूँ। कि जब हम कलेक्शन तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ़र्स्ट लेवल ऑफ़ हायरार्की इसके अंदर हम क्या क्रिएट करेंगे, हम सबसे पहले यहाँ पे एक कलेक्शन है, जो कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हो। ये एक कलेक्शन है तो सबसे पहले जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे को सबसे पहले यहाँ पे क्विज एंटर करना है, जो कि कलेक्शन है। इस कलेक्शन के अंदर हम एक डॉक्यूमेंट क्रिएट करेंगे, जो कि होगी कैटेगरीज टाइप की। प्लस हम एक काउंट भी क्रिएट करेंगे, जिसके अंदर नंबर ऑफ़ कैटेगरीज होंगी। तो ये हमें यहाँ पे क्रिएट करना होगा। तो आपको मैं यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बताता जाऊँगा एंड थोड़ा बहुत बीच में वीडियो में मैं लाइक बोलूँगा कम, क्योंकि आपको यहाँ पे देखना होगा ज़्यादा ज़्यादा, क्योंकि क्या क्या मैं टाइप कर रहा हूँ उसको आपको ध्यान से देखना है। एंड देन जो सेकंड लेवल ऑफ़ हायरार्की होगी, उसके अंदर हम कैटेगरी वन है तो उसके अंदर हम लेवल्स को ऐड करेंगे। एंड देन उसके बाद फर्दर आपको मैं क्वेश्चन ऐड करने सिखाऊँगा। तो इसमें आपको काफ़ी ध्यान देना है, ये थोड़ा वीडियो लंबा होएगा और ये लंबा है भी वीडियो, लेकिन इस वीडियो को आप ध्यान से देखोगे तभी आपका जो आने वाले वीडियोस हैं वो आपको समझ में आएँगे। तो चलिए ओपन करते हैं अब हमारा वेब ब्राउजर। तो यहाँ पे स्टार्ट कलेक्शन पे क्लिक करता हूँ मैं। देन सबसे पहले आपको यहाँ पे कैपिटल में क्विज टाइप करना है, आप स्मॉल में भी कर सकते हो, बट यहाँ पे जो भी आप यहाँ पे लिखोगे ये आपको एग्जैक्टली सेम अपने Android Studio के अंदर भी लिखना होगा जब हम फेच कर रहे होंगे डेटा को। देन इसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे देन यहाँ हमसे पूछा जाएगा डॉक्यूमेंट आईडी। तो यहाँ पे हम सबसे पहले डॉक्यूमेंट आईडी में काउंट यहाँ पे टाइप करेंगे। तो काउंट यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ, ओके, सॉरी यहाँ पे काउंट नहीं, यहाँ पे मुझे कैटेगरीज टाइप करना है कि क्या क्या कैटेगरीज होने वाली हैं। तो यहाँ पे मैंने कैटेगरीज टाइप कर दिया। अब देन इस कैटेगरीज के अंदर हमारे को एक फील्ड एंटर करना है। तो यहाँ पे मैं अब कैटेगरीज के अंदर, जैसे कि आपने यहाँ पे देखा होगा डायग्राम में कि हम पहले डॉक्यूमेंट एंटर करेंगे कैटेगरी क्विज कैटेगरीज। तो ये कैटेगरीज आपको यहाँ पे एंटर करनी थी डॉक्यूमेंट आईडी में। एंड देन यहाँ पे हमारे को फील्ड एंटर करना है, तो इसको मैं यहाँ पे काउंट कह देता हूँ। एंड देन जो हमारा काउंट है ये एक्चुअल में नंबर होने वाला है, बिकॉज इसके अंदर हम पांच कैटेगरीज यहाँ पे इंसर्ट करेंगे। तो ये पांच मैंने यहाँ पे स्पेसिफाई कर दिया। एंड देन यहाँ पे मैं ऐड फील्ड पे क्लिक करूंगा और इसे मैं यहाँ पे कैट वन दे दूंगा, जो कि हमारी पहली कैटेगरी होगी। इससे मैं यहाँ पे नाम दे दूंगा लाइक मूवीज। आप अपने हिसाब से कोई भी कैटेगरीज दे सकते हो। देन यहाँ पे मैं कैटेगरी टू स्पेसिफाई कर देता हूँ। तो ये हमारे यहाँ पे आ गई कैटेगरी टू। अब इसको यहाँ पे मैं नाम दे देता हूँ लाइक कार्टून्स या एनिमेशन। तो यहाँ पे मैं छोटे में यूज़ करता हूँ एनिमेशन। एंड देन यहाँ पे भी इसको मैं लाइक मूवीज़ को भी लाइक छोटा कर देता हूँ क्योंकि कैपिटल्स अच्छा नहीं लग रहा। तो ये कैटेगरी टू है, नॉट कैटेगरी थ्री। देन यहाँ पे हम कैटेगरी, अब यहाँ पे हम थ्री प्रोवाइड करेंगे। ये हो जाएगी लाइक हमारी कैटेगरी कार्टून्स, कार्टून्स हो गई हमारी एक कैटेगरी। एंड देन यहाँ पे हम आते हैं और ये हमारी कैटेगरी फोर हो जाएगी। तो यहाँ पे हम एनिमल्स डाल देते हैं क्योंकि लोगो को है तो उसमें एनिमल्स की भी पिक्चर्स मैं यूज़ करूँगा। ये टोटली आपके ऊपर है कि आप कैसा डेटा यहाँ पे रखना चाहते हैं। एंड देन यहाँ पे मैं दे देता हूँ कैटेगरी फाइव। तो फाइव फिफ्थ कैटेगरी में यहाँ पे स्पेसिफाई कर देता हूँ लाइक लोगोस, और ये हो गई हमारे यहाँ पे लोगोस। तो इसके बाद सभी को ऐड करने के बाद अगर आपको कोई यहाँ पे रिमूव भी करना है तो आप चेंजेस कर सकते हो, या अगर आपको पूरे का पूरा ये पर्टिकुलर जो फील्ड है और उसकी जो टी की वैल्यू है उसको अगर आप यहाँ पे रिमूव करना चाहते हो तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे अब हम क्लिक करेंगे सेव के ऊपर। तो जैसे यहाँ पे मैं सेव पर क्लिक करूंगा देन आप देख सकते हो यहाँ पे ये हमारा कलेक्शन था। इस कलेक्शन के अंदर हमने कैटेगरीज नाम का डॉक्यूमेंट बनाया और उस डॉक्यूमेंट के अंदर हमने ये सारे के सारे फील्ड्स एंटर करे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक काउंट है, इसके अंदर पांच वैल्यू, आप यहाँ से चेंजेस भी कर सकते हो। अगर आपको स्टिल यहाँ पे कोई चेंजेस करनी है तो आप यहाँ से इसको सिलेक्ट करके चेंजेस कर सकते हो। तो ये यहाँ पे हमने कर दिया। एंड देन अब इस कैटेगरीज के साथ साथ हमारे को एक और यहाँ पे डॉक्यूमेंट स्टार्ट करना होगा। तो जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे लेवल टू हायरार्की बताई थी, कैटेगरी एक हमारी डॉक्यूमेंट है, तो इसके अंदर हमारे को एक डॉक्यूमेंट स्टार्ट करना होगा। तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ऐड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करता हूँ। देन ये यहाँ पे हमारी कैटेगरी आ गई। अब कैटेगरी वन के अंदर हमारे को यहाँ पे नेम स्पेसिफाई करना है और उसके अंदर लेवल, यानी उस लेवल और किस कैटेगरी के अंदर वो आ रहा है लेवल। यानी कहने का मतलब ये है कि सपोज करो हमारी ये कैटेगरी वन है, यहाँ पे हमने स्पेसिफाई करी इसके अंदर लेवल और इस कैटेगरी का किसके अंदर आएगा, यानी ये जीके के अंदर है या किसके अंदर है, तो वो चीज़ हमें यहाँ पे ऐड करनी है। तो वो चीज़ हम यहाँ पे ऐड करेंगे इस पर्टिकुलर स्टेप के अंदर। तो यहाँ पे सबसे पहले हमारे को कैटेगरी वन स्पेसिफाई करना है, बिकॉज हम पहले कैटेगरी वन का लेवल एंटर कर रहे हैं, not two is actually one. यहाँ पे हम उस कैटेगरी का जो लेवल है वहाँ का हम उसका नाम स्पेसिफाई करेंगे, मीन्स जो कैटेगरी का। तो यहाँ पे मैं कैपिटल ही यूज़ कर लेता हूँ नेम। एंड देन यहाँ पे जो वैल्यू है उसे हम यहाँ पे स्पेसिफाई कर देंगे लाइक कार्टून। तो पहली एक्चुअली मैंने मूवीज रखी थी तो ये मूवीज हो गई। देन इसके अंदर ऐड फील्ड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैं करूँगा लाइक लेवल्स। तो इसके अंदर इस कैटेगरी के अंदर कितने लेवल्स होंगे, तो यहाँ पे इसके अंदर मैं एक्चुअली में फोर लेवल्स एंटर करूँगा। तो अभी यहाँ पे मैं सारे के सारे एंटर नहीं करूँगा बिकॉज ये इतना आसान नहीं है, बिकॉज इसमें काफ़ी टाइम लग जाता है। तो यहाँ पे हमें इसकी डेटा टाइप है उसको चेंज भी करना है बिकॉज ये नंबर है, और देन इसको मैं दोबारा से वैल्यू को एंटर करूंगा। इसके बाद हमारे को यहाँ पे क्लिक करना होगा नेक्स्ट पे।
तो नेक्स्ट नहीं है यहाँ पे हमारा सेव ऑप्शन। तो जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे देन आप देख सकते हो यहाँ पे ये हमारी पहली कैटेगरी आ गई है, इसके अंदर लेवल फोर और नेम्स है, नेम इसका मूवीज है। ओके एंड देन सिमिलरली हमारे को पे एक और बार ऐड डॉक्यूमेंट करना है और यहाँ पे हमारे को कैटेगरी टू के लिए करना है। तो कैटेगरी टू, इसका हम यहाँ पे नेम लिखेंगे। तो नेम यहाँ पे मैंने दे दिया लाइक, तो यहाँ पे मैं नेम दे देता हूँ लाइक, तो यहाँ पे मैंने शायद से एनिमेशन नाम दिया था, तो एनिमेशन नाम दे देते हैं। एंड देन एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो लेवल्स कैटेगरीज पे जाते हैं तो सेकंड कैटेगरी हमारी एनिमेशन ही थी, बिल्कुल सही। दोबारा से करते हैं, यहाँ पे कैट टू पे आते हैं, इसका हम यहाँ पे नेम दे देते हैं लाइक कैपिटल ई में एक और यूज़ करना पड़ेगा। एक चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि आपको अगर आप हर एक कैटेगरी में जो फील्ड अगर आप दे रहे हो तो उसको यहाँ पर आपको कैपिटल ही रखना है। अगर आपने स्मॉल रख दिया तो डेटा प्रॉपर फैच नहीं होगा। तो यहाँ पे इसको हम एनिमेशन नाम दे देते हैं, ये हो गया हमारा एनिमेशन। देन इसके अंदर कितने लेवल्स होने वाले हैं, ये लेवल्स यहाँ पे मैं इसके अंदर देता हूँ like three and then simply यहाँ पे हिट करते हैं सेव पे। देन अगेन हमारे को यहाँ पे कैटेगरी थ्री के लिए करना है, तो कैटेगरी थ्री, तो कैटेगरी थ्री एक बार देख लेते हैं क्या हमने यहाँ पे स्पेसिफाई की है। तो यहाँ पे कैटेगरीज पे जाते हैं, कैटेगरी थ्री हमारी कार्टून्स हैं, इसके बाद एनिमल्स है और लोगोस है। तो यहाँ पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे कैटेगरी थ्री, देन इसके बाद इसका नेम। और एक चीज़ की हमने गलती करी है कैटेगरी टू में, हमने नंबर जो था उसमें चेंज नहीं किया डेटा टाइप को, तो अभी वो हमें चेंज करना पड़ेगा एडिट करके। तो ये हमारी हो गई एनिमेशन। एंड देन इसके अंदर हम कितने लेवल्स यहाँ पे ऐड करेंगे, तो यहाँ पे लेवल्स एंड देन यहाँ पे इसको हम चेंज कर देते हैं पहले नंबर में। तो ये गलती हमने की है कैटेगरी टू पे, इसके अंदर मैं कर देता हूँ फाइव और यहाँ पे क्लिक करता हूँ सेव पे। एक्चुअली में हमारी जो कैटेगरी थ्री थी वो कार्टून्स थी। ओके, तो यहाँ पे इसको फिर पे आते हैं और यहाँ से इसको सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से हम इसको चेंज कर सकते हैं। तो ये हो गई हमारी कार्टून। अपडेट पे क्लिक करते हैं देन कैटेगरी टू पे आते हैं। तो ये एक्चुअली में यहाँ पे स्ट्रिंग नहीं है, इसको हमें यहाँ पे चेंज करना होगा। तो ये एक्चुअली में नंबर है एंड देन यहाँ पे थ्री एंटर करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कोड्स के अंदर ये नहीं है। देन हमारे यहाँ पे फोर्थ कैटेगरी के लिए करना है, तो यहाँ पे इसको सिलेक्ट करते हैं और कैटेगरी फोर पे क्लिक करते हैं। देन इसका यहाँ पे नेम देते हैं हम और इसका नेम यहाँ पे दे देते हैं लाइक, अब ये हमारी एनिमेशन है, ये हुई एनिमेशन। एंड देन यहाँ पे आते हैं और इसके अंदर स्पेसिफाई करते हैं लेवल्स कितने होंगे। तो यहाँ पे लेवल्स हम ऐड कर देते हैं सिक्स एंड क्लिक करते हैं सेव। एंड देन हमारी जो लास्ट कैटेगरी है जो कि है कैटेगरी फाइव, तो कैटेगरी फाइव पे यहाँ क्लिक करते हैं, इसको हम यहाँ पे नेम दे देते हैं एंड देन यहाँ वैल्यू एंटर करते हैं। अगेन मैंने एक और यहाँ पे गलती करी है, वही सेम, तो यहाँ पे लोगोस ऐड कर देते हैं। यहाँ पे मैंने नंबर पे चेंज नहीं किया इसको।
यहाँ पे मैंने कर दिया लेवल्स और यहाँ पे कर देते हैं फोर। सेव करते हैं, देन कैटेगरी फोर पे आते हैं, इसको यहाँ से चेंज करके नंबर कर देते हैं और यहाँ पे लेवल भी कर देते हैं फोर सिक्स की जगह। तो ये यहाँ पे हमारा सेकंड स्टेप कंप्लीट हो चुका है, जिसके अंदर हमने कैटेगरीज के अंदर लेवल्स स्पेसिफाई कर दिए कि कितने लेवल्स होंगे इस पर्टिकुलर कैटेगरी के अंदर। ओके, तो यहाँ पे हमारा आधा काम और हो चुका है। तो अब हमारा जो नेक्स्ट काम है वो ये है, अब हमारे को लेवल्स के अंदर की हायरार्की को स्पेसिफाई करना। उसका मैंने डायग्राम नहीं बनाया क्योंकि उसका डायग्राम काफी ज़्यादा बड़ा था, दैट इज द रीजन कि मैंने नहीं बनाया। अब यहाँ से आपको मैं जो भी बताऊंगा आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये सारे के सारे हमने यहाँ पे एंटर कर दिए हैं। तो ये आप देख सकते हो कैटेगरी आ गई, इसके अंदर चार लेवल्स हैं और ये चारों के चारों लेवल्स हमें यहाँ पे एंटर करने होंगे। देन अब हमारे उस कैटेगरी के अंदर एक कलेक्शन को स्टार्ट करना होगा। तो स्टार्ट अ कलेक्शन पे हम क्लिक करेंगे। तो एक चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, जब आप कलेक्शन स्टार्ट करोगे तो आपको उसकी एक कलेक्शन की आईडी देनी होती है और एक डॉक्यूमेंट आईडी देनी होती है नेक्स्ट स्टेप में, एंड देन वैल्यूज को एंटर करना है। तो हम यहाँ पे क्विज कैटेगरी वन है, तो यहाँ पे हमारे को जो पहली चीज़ स्पेसिफाई करनी है वो करनी है लेवल वन, क्योंकि अब हमारे यहाँ पे लेवल वन को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं जो कि हमारी कलेक्शन की आईडी है। इसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारे को अब डॉक्यूमेंट आईडी प्रोवाइड करनी है कि इसके अंदर होगा क्या। तो यहाँ पे हमारे को जो डॉक्यूमेंट आईडी है वो क्वेश्चन प्रोवाइड करनी है, यानी इसके लेवल वन के अंदर पहला क्वेश्चन जो कि होगा क्वेश्चन वन। तो यहाँ पे हम लिखते हैं क्वेश्चन वन, तो ये हमारा यहाँ पे क्वेश्चन वन होगा और इसके अंदर हमें यहाँ पे फील्ड को प्रोवाइड करना है। तो इस क्वेश्चन वन के अंदर हमारे को यहाँ पे एंट्रीज करनी है। तो पहला यहाँ पे आप जो भी यहाँ पे फील्ड स्पेसिफाई करोगे तो ये रहेगा आपका मेन क्वेश्चन जो कि हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं लाइक इमेज लोगो। तो यहाँ पे हमारा इमेज लोगो होगा, तो ये हमारा रहेगा यहाँ पे इमेज लोगो। तो इस इमेज लोगो में हमारा स्ट्रिंग ही रहेगा। एंड देन यहाँ पे हम एक और यहाँ पे फील्ड एंटर करेंगे जो कि होगा हमारा ए ऑप्शन, तो ए रहेगा। देन यहाँ पे हमारा बी रहेगा। देन ये हमारा यहाँ पे ऑप्शन सी, तो यहाँ पे इसको सी एंटर करना है, कैपिटल सी। देन ये यहाँ पे हमारा डी रहेगा। एंड देन इसके बाद हमारा यहाँ पे ये आंसर फील्ड रहेगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे हमारे को आंसर है, तो इसको भी हम कैपिटल में रखते हैं एन एस, बिकॉज हमारे को यहाँ पे आंसर को भी फेच करना होगा। अगर आप चाहो तो टेक्स्ट और लोगो दोनों डिस्प्ले करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्वेश्चन भी डिस्प्ले करा सकते हो। तो यहाँ पे मैं क्वेश्चन भी एंटर कर देता हूँ, बट हम उसको फेच नहीं करेंगे क्योंकि आप इसी सेम को इसको क्वेश्चन क्विज में भी कन्वर्ट कर सकते हो। आप इमेज लोगो की जगह क्वेश्चन को भी फेच कर सकते हो। तो यहाँ पे सभी के सभी लाइक उसी फॉर्म में रहने वाले हैं, मीन्स ये सारे के सारे लाइक स्ट्रिंग ही रहेंगे, आपके नंबर यहाँ पे कोई भी नहीं होगा। देन अब हमें यहाँ पे इस क्वेश्चन इमेज का लोगो प्रोवाइड करना है, तो यहाँ पे आप सिंपली लिख दीजिए गेस द लोगो। अभी हम नॉर्मली यहाँ पे लिख रहे हैं गेस द पिक्चर या गेस द लोगो। तो यहाँ पे मैंने ये एंटर कर दिया। करेक्ट मैं यहाँ पे सेकंड वाला रखता हूँ, मीन्स थर्ड वाला रख लेते हैं, चलो थर्ड यहाँ पे टाइप हो गया। एंड ऑप्शन डी में हम जो वैल्यू देना चाहते हैं, तो सबसे पहले अब हमारे को यहाँ पे इमेज का यूआरएल देना होगा। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे काफी सारे टैब्स ओपन कर रखे हैं, तो ये सभी इमेज के यूआरएल्स मैं यूज करूंगा क्योंकि मैं पिकासो लाइब्रेरी का यूज करूंगा। तो पिक्साबे वेबसाइट है जहाँ से आपको फ्री में इमेजेस मिल सकती हैं। तो यहाँ से कॉपी इमेज एड्रेस पे मैं क्लिक करूंगा, वापस आता हूँ और यहाँ पे लाके मैं इस इमेज एड्रेस को पेस्ट कर दूंगा। तो आप देख सकते हो पूरे का पूरा इमेज एड्रेस है। तो ये कि लाइक क्रीचर है तो उसका मैं यहाँ पे जो तीसरे वाला है इस पर यहाँ पे मैं क्रीचर टाइप कर देता हूँ। तो क्रीचर, देन ये यहाँ पे हम क्यूटी टाइप कर देते हैं, लाइक क्यूटी कुछ भी आप टाइप कर सकते हो। यहाँ पे आप कैट टाइप कर सकते हो, यहाँ पे आप ये कैमल टाइप कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से जो करेक्ट वाला है वो डी है। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ पे सेव पे क्लिक करना होगा। तो एक बार मैं अपना यहाँ पे डॉक्यूमेंट देख लेता हूँ कि क्या सब कुछ सही है, कहीं मैं कुछ गलती ना कर रहा हूँ। एंड देन यहाँ पे अब हम सेव पे क्लिक करेंगे, एवरीथिंग इज करेक्ट। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो लेवल वन का कलेक्शन हमने स्टार्ट किया था, उसके अंदर हमने क्वेश्चन का डॉक्यूमेंट बनाया एंड इस डायरेक्ट डॉक्यूमेंट के अंदर हमने एक पूरे की पूरी ये फील्ड्स एंटर करी हैं। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो ये सारा हमारा डेटा है जो कि इमेज लोगो है, क्वेश्चन गेस द लोगो, तो इसे आप फेच कर सकते हो, it's totally up to you. And then यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर है वो थ्री है जो कि क्रीचर होगा। और देन हम यहाँ पे ये हमारा डेटा एंटर हो चुका है। तो लेवल वन के अंदर मैंने एक ही क्वेश्चन इंसर्ट किया है, अभी इसके अंदर हम एक और क्वेश्चन एंटर करते हैं। तो यहाँ पे आपको उस पर सिलेक्ट करना है एंड देन आप यहाँ पे देख सकते हो ये यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है। अब फिर से आपको यहाँ पे ऐड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है क्योंकि आपको लेवल वन के अंदर एक डॉक्यूमेंट ऐड करना है। देन अगेन आपको यहाँ पे क्वेश्चन आईडी प्रोवाइड करनी है। तो लेवल वन के अंदर हमारा जो ये क्वेश्चन है ये एक्चुअल में होगा क्यू यू एस क्वेश्चन, तो ये हमारा हो जाएगा लाइक क्वेश्चन टू। तो इसके यहाँ पे हमारे को आईडी का ध्यान देना है, यहाँ पे आपको नंबर का जरूर ध्यान देना है, इसे आपको इंक्रीमेंट करना है। अगर आपने नहीं किया तो आपको यहाँ पे प्रॉब्लम पड़ सकती है। देन अगेन यहाँ पे अब हम क्वेश्चन एंटर करते हैं, क्वेश्चन, एंड देन यहाँ पे अब एक्चुअली में क्वेश्चन था तो यहाँ पे आपको इमेज लोगो रखना है, नॉट क्वेश्चन। तो यहाँ पे लोगो, देन ये हमारा ए रहेगा। आप इसी तरीके से करिए ताकि कोई फील्ड रह ना जाए। बी एंड देन इसके बाद यहाँ पे आपको सी रखना है और सब कुछ यहाँ पे स्ट्रिंग ही रहने वाला है। देन डी एंड देन यहाँ पे हमारा ये फाइनली रहेगा आंसर। ये हो गया हमारा आंसर। इसको हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये हमारा रहेगा फाइनली क्वेश्चन। ये जस्ट एक डमी है, मतलब कि इसको मैं फेच नहीं करूंगा, ये तो जस्ट मैंने आपको बताया कि आप यहाँ से टेक्स्ट क्विज भी बना सकते हो, guess the image. Okay, and then again हमारे को यहाँ पे करेक्ट कौन सा करना है, तो यहाँ पे मुझे मैं करेक्ट है वो मैं फर्स्ट वाला कर देता हूँ। एंड यहाँ पे अब हम नेम दे देते हैं। तो एक और देखते हैं हमारी यहाँ पे कैट है, तो कैट का अब हम यूज़ करेंगे। तो ये इस क्रीचर को यहाँ पे हटा देते हैं, ये तो रहने देते हैं कि हमारे को भी कोई और भी क्वेश्चंस ऐड करने हैं। तो यहाँ पे पहला करेक्ट है, तो यहाँ पे इसे हम कैट कर देते हैं, कैट हो गया। देन यहाँ डॉग हो गया, ओके, रेड डॉग यहाँ पे लिख लेते हैं और एक लिख लेते हैं यहाँ पे हम hot dog, okay hot dog. तो हॉट डॉग इकट्ठे आता है या इकट्ठे बाद में आता है, आई थिंक ऐसे आता है। एंड देन यहाँ पे हमारे को वैल्यू प्रोवाइड करना है, तो इसका हम यहाँ पे यूआरएल कैप्चर कर लेते हैं, कैप्चर इमेज, एंड एक चीज चेक कर लेते हैं कि क्या हमारे को एंड में डॉट पी एन जी एक्सटेंशन मिल रही है या डॉट पी एन जी एक्सटेंशन मिल रही है। तो यहाँ पे लाके इसको हम पेस्ट कर देते हैं। तो ये हमारा यहाँ पे लोगो भी हमने फेच कर लिया है। अब देन इसको हम क्लिक करते हैं सेव पे।
देन आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा ये सेकंड क्वेश्चन भी आ गया है लेवल वन के अंदर। तो हमने यहाँ पे दो क्वेश्चंस इंसर्ट कर दिए हमारे लेवल वन के अंदर, जो कि हमारा पहली कैटेगरी का। अब कैटेगरी के अंदर हमारे को एक और यहाँ पे लेवल टू स्पेसिफाई करना है और उसके अंदर भी हमें क्वेश्चंस को इंसर्ट करना है। तो यहाँ पे मैं स्टार्ट कलेक्शन पे क्लिक करता हूँ एंड देन यहाँ पे मैं जो लेवल नाम देता हूँ वो होगा हमारा लेवल टू। तो यहाँ पे आपको नेमिंग का बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है। जो स्पेलिंग आप यहाँ पे दे रहे हो, जैसे L E V E L one, जो कि इस तरीके से आपको स्पेलिंग्स का ध्यान रखना है। अगर आपने स्पेलिंग्स मिस्टेक किया तो आपको प्रॉब्लम में पड़ सकते हो, मीन्स आपका जो डेटा है वो फेच नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने लेवल टू एंटर कर दिया है। इसके बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आपको अब अपने क्वेश्चन का आईडी प्रोवाइड करना है। तो क्वेश्चन वन होगा ये हमारा इस पर्टिकुलर लेवल टू का। तो यहाँ पे मैंने क्वेश्चन वन कर दिया एंड देन यहाँ पे हमारे को फील्ड्स एंटर करने हैं। तो यहाँ पे ये होगा हमारा इमेज लोगो एंड देन इसके अंदर हमारे को यहाँ पे सबसे ज़्यादा ए ऑप्शन होगा, ये हमारा बी होगा, ये हमारा सी ऑप्शन होगा और then this one is our D और यहाँ पे हमारा होगा आंसर। तो यहाँ पे इसकी भी स्पेलिंग्स का आपको ध्यान रखना है। बाकी क्वेश्चन तो हम अभी फेच नहीं कर रहे, बट अगर आप क्वेश्चन यूज करोगे तो इसका भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जो भी आप यहाँ पे टेक्स्ट लिखोगे। ये यहाँ पे हमारा हो गया है। एंड देन यहाँ पे अब हम मैं जो करेक्ट रखूंगा वो मैं रखूंगा फोर्थ वाला, तो यहाँ पे मैं फोर कर देता हूँ, जो कि हमारा ये आंसर डी होगा करेक्ट। तो यहाँ पे फोर्थ है। एंड देन यहाँ पे अब मैं जो इमेज यूज करूंगा वो मैं लाइक इमेज यूज करूंगा कलर डॉग की। यहाँ से इसकी इमेज को हम कॉपी कर लेते हैं, कॉपी इमेज एड्रेस, वापस आते हैं टैब पे हमारे और यहाँ पे लाके लोगो पेस्ट कर देते हैं। एंड देन जो करेक्ट है वो फोर है, तो यहाँ पे हमारा ये रहेगा डॉग, तो डॉग यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं फोग, तो फ्रॉग लिख लेते हैं, यहाँ पर लिखते हैं wrong like simple one, and यहाँ पे लिख लेते हैं लाइक क्या लिखते हैं हम यहाँ पे मैट लिख लेते हैं, जो कि सिंपल से हमने लोगो को इस बना रहे हैं, कोई ज़्यादा हम इसमें ऑप्शंस ऐड नहीं तो ये क्वेश्चन वन रहेगा हमारा लेवल टू के अंदर। तो जैसे मैं इसको यहाँ पे सेव पे क्लिक करता हूँ तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो लेवल टू के अंदर यहाँ पे एक क्वेश्चन आ गया है, जो कि ये है। अब सिमिलरली अगर आपको यहाँ पे एक और क्वेश्चन ऐड करना है तो आप यहाँ पे ऐड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करोगे और देन आपको यहाँ पे क्वेश्चन की आईडी प्रोवाइड करनी है। तो अगेन यहाँ पे हम क्वेश्चन की आईडी प्रोवाइड करते हैं, क्वेश्चन यहाँ पे हम देते हैं टू, एंड ढेर सारे फील्ड्स हमें यहाँ पे ओपन करने होंगे। तो ये होगा हमारा इमेज लोगो, देन ये रहेगा हमारा ए ऑप्शन, ये रहेगा हमारा बी ऑप्शन, ये रहेगा हमारा C option, then this one is our D option, और यहाँ पे रहेगा हमारा ये आंसर। ये हो गया हमारा answer and then this is our question. ये इसकी जरूरत नहीं है बट मैं स्टिल फिर भी ऐड कर रहा हूँ just because I want to add it image, ताकि अगर आप इमेज को इस बना रहे हो तो इमेज आप बना सकते हो। अगर आप अब इसमें मैं करेक्ट यहाँ पे कर देता हूँ लाइक थ्री, एंड देन यहाँ पे अब हम एलिफेंट को कॉपी कर लेते हैं, इसका इमेज एड्रेस, आते हैं टैब पे। तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है, पहली बार आपको थोड़ा बहुत मुश्किल लगेगा बट इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो यहाँ पे हम एलिफेंट लिखते हैं, आई थिंक एलिफेंट के स्पेलिंग यही है, क्योंकि मैं इतना ज़्यादा अच्छा नहीं हूँ एनिमल्स नेम को गेस करने में। और ये हो गया यहाँ पे, ये यहाँ पे हम लाइक रैट लिख लेते हैं या माउस लिख लेते हैं, माउस यहाँ पे, और यहाँ पे हम लिख लेते हैं राइनो, राइनो तो लाइक ठीक है स्पेलिंग। तो ये यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री भी एंटर हो गया है, मीन्स क्वेश्चन नंबर टू एंटर हो गया हमारा लेवल टू के अंदर। सिमिलरली इसको क्लिक करता हूँ सेव पे, and then you can see एक और यहाँ पे क्वेश्चन आ गया है। एक और बार हम यहाँ पे ऐड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अब हम ऐड करेंगे क्वेश्चन थ्री। तो यहाँ पे हम इस वाले में तीन एंटर कर देते हैं क्वेश्चन। फील्ड्स और हम ऐड करते हैं, यहाँ पे हम इमेज लोगो का यूज करते हैं, इमेज लोगो, ये रहेगा ए, ये रहेगा हमारा B, this one is our C और ये रहेगा हमारा डी। एंड देन यहाँ पे हम इसको एंटर करेंगे आंसर, एंड ये रहेगा हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन एंड देन इसको अगेन हम लिख देंगे यहाँ पे गेस द इमेज, और यहाँ से अब हम इसको कर लेते हैं चीज रैट। तो यहाँ से कॉपी इमेज एड्रेस करते हैं, यहाँ पे लाके पेस्ट करते हैं और यहाँ पे हम लिख लेते हैं माउस। तो पहला वाला हमारा करेक्ट रहेगा, तो आंसर वन यहाँ पे हम करेक्ट कर देते हैं। यहाँ पे माउस, यहाँ पे हम रैट लिख लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं बिग माउस, और यहाँ पे हम लिख लेते हैं लाइक माउसी या रैट या फिर कुछ भी आप लिख सकते हो, रैटी कैट, रैटी कैट लिख लेते हैं जो कि एक पोकेमोन का नाम है रैटी कैट। तो आई थिंक इसी तरह के स्पेलिंग होंगे, रैटी कैट, रैटी रैटी। ये यहाँ पे इसकी डिक्शनरी में नहीं, दैट इज वाई यहाँ पे एरर प्रोवाइड कर रहे हैं, बट ऐसे रहने देते हैं। और ये हमारा एंटर हो गया यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री। तो इस तरीके से हमने लेवल वन में दो क्वेश्चन एंटर करे हैं, लेवल टू में हमने तीन क्वेश्चन एंटर किए हैं। अब कैटेगरी टू पे आ जाते हैं। अब यहाँ पे हमारे को कलेक्शन स्टार्ट करने की शुरू से, तो स्टार्ट कलेक्शन पे क्लिक करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे लेवल का नाम देना होगा, कलेक्शन की आईडी। तो ये हमारा होगा एक्चुअल में पहला लेवल, तो लेवल वन। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, देन आप देख सकते हो ये यहाँ पे आ चुका है लेवल वन। डॉक्यूमेंट आईडी इस लेवल के अंदर पहला क्वेश्चन, जो कि कैटेगरी टू के अंदर का पहला क्वेश्चन हम स्पेसिफाई करेंगे। फील्ड एंटर कर देते हैं, ये रहेगा हमारा इमेज लोगो, इमेज, एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है और लेवल का नाम भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, स्पेलिंग्स मिस्टेक नहीं होने चाहिए। Then A, then B, then यहाँ पे सी, देन यहाँ पे डी और देन यहाँ पे हम लिखते हैं आंसर। आंसर हो गया। देन ये यहाँ पे हमारा फाइनली आ जाएगा क्वेश्चन। यहाँ पे फिर से आप लिख लीजिए गेस द इमेज या guess the logo, guess the pic. तो गेस द पिक लिख लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन मार्क, और देन यहाँ पे जो मैं करेक्ट रखूंगा वो मैं रखूंगा सेकंड वाला।
देन आते हैं यहाँ पे हमारी लाइक वेब डिज़ाइन तो यहाँ पे ये एक कैरेक्टर है तो इस कैरेक्टर को कॉपी कर लेते हैं। कॉपी इमेज एड्रेस यहाँ पे लाते हैं, इसे यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे इमेजेस आप जैसे मर्ज़ी यूज़ करो, अभी फ़िलहाल हम कोई प्रोफेशनल को इसको बना नहीं रहे हैं। अगर आपने इसको प्ले स्टोर पे अपलोड करना चाहते हो या आप रियल टाइम प्रोजेक्ट दिखाना चाहते हो तो आप डेटा को उसी हिसाब से एंटर करना मीन्स जो इमेजेस हैं उसी हिसाब से रखना। अभी मैंने यहाँ पे एक लाइक क्रीचर कैट वगैरह सब कुछ मिक्स कर दिया है। दैट इज़ वाई आपको यहाँ पे अच्छे से डेटा को रखना है। तो ये कैरेक्टर है तो यहाँ पे मैं इसको कैरेक्टर नाम देता हूँ C H A R A C T R character या एनिमे कैरेक्टर आप तो एनिमेशन के कैरेक्टर का भी आप यूज़ कर सकते हो लोगोस यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे इसको मैं लोगोस दे देता हूँ। और यहाँ पे इसको पिक्चर्स इसका कुछ भी हम रैंडम नाम दे रहे हैं यहाँ पे पिक्चर्स और यहाँ पे लाइक स्टिक ड्राइंग दे देते हैं stick drawing D R A W I N G ज़्यादा आपको बड़ा नाम नहीं देना है, नहीं तो पता चले वो एंटर ही ना हो। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन वन भी एंटर कर गया इनसाइड कैटेगरी जो कि उसके अंदर है लेवल वन और ये उसके अंदर का पहला क्वेश्चन है। तो हम इसे यहाँ पे सेव पे क्लिक करते हैं। देन आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा यहाँ पे लेवल टू वन आ गया है इनसाइड दी कैटेगरी टू अब एक और क्वेश्चन हमें यहाँ पे एंटर करना होगा। तो यहाँ पे अब हम फिर से क्लिक करेंगे ऐड डॉक्यूमेंट पे। एंड देन यहाँ पे हमारे को लेवल वन के अंदर एक और क्वेश्चन एंटर करना है। तो यहाँ पे हम करते हैं क्वेश्चन लाइक टू इसको यहाँ पे हम एंटर करते हैं। और यहाँ पे हम इसको दे देते हैं लाइक इमेज लोगो ये हो गया हमारा इमेज लोगो इसे ए कर देते हैं यहाँ बी यहाँ ये होगा हमारा सी यहाँ हो गया हमारा डी और इसको हम कर देते हैं आंसर और ये हो गया हमारा question again just the picture ये जस्ट ऐसे ही मैं लिख रहा हूँ, जब आपको अगर टेक्स्ट बेस्ड क्विज बनानी तो आप यहाँ पे क्वेश्चन एंटर करोगे। यहाँ पे करेक्ट हम कर देते हैं थ्री और देखते हैं हमारी यहाँ पे एक और इमेज क्या है। तो यहाँ पे ये स्नेक की पिक्चर है ब्लू स्नेक तो यहाँ पे हम थ्री पे लिख लेते हैं ब्लू स्नेक तो आ गया हमारा ब्लू स्नेक यहाँ पे लोगो को पेस्ट कर देते हैं। तो एक्चुअली में कॉपी नहीं हुआ तो उसका कॉपी इमेज एड्रेस करते हैं। और यहाँ पे हम लाके पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पे आ गया ये, यहाँ पे हम लिख देते हैं logo that's look like a logo blue icon लिख लेते हैं। तो ये जस्ट लाइक कंफ्यूज करने के लिए है बच्चों को, और यहाँ पे हम सिंपली स्नेक भी लिख लेते हैं। पर करेक्ट हमारा ब्लू स्नेक है। तो ये यहाँ पे हमारा एक और क्वेश्चन एंटर हो गया तो ये क्वेश्चन थ्री है I think so question three नहीं होगा हमारा ये, क्योंकि अभी हम कैटेगरी टू के लेवल टू पे हैं मीन्स लेवल वन पे हैं तो उसके अंदर हमने अभी सिर्फ़ एक ही क्वेश्चन एंटर किया तो ये यहाँ पे हमारा क्वेश्चन टू है। देन यहाँ पे अब हम इसको क्लिक करते हैं सेव पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये हमने यहाँ पे दो क्वेश्चन एंटर कर दिए हैं। सिमिलरली गाइस अगर आपको यहाँ पे कैटेगरी थ्री के अंदर करना है क्वेश्चन एंटर तो आपको स्टार्ट है कलेक्शन पे क्लिक करना है। एंड देन यहाँ पे आपको लाइक कुछ इमेजेस को यहाँ पे पहले सर्च करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं कार्टून लिख लेता हूँ।
कार्टून्स लिख लेते हैं पहले यहाँ पे, और यहाँ पे हमें सिलेक्शन कुछ इस तरीके की करनी है। तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है पंपकिन, ये भी ठीक है। तो यहाँ पे मैं थोड़े से जो पोर्ट्रेट मोड में होते हैं उनको सिलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे वेजिटेबल्स के भी पिक्चर्स डाल सकते हो जो पोर्ट्रेट मोड में, देन ये भी काफ़ी सही है। बर्ड एक ये भी सही लग रही है। तो यहाँ पे पंपकिन की इमेज एड्रेस को कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे आते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमारी कैटेगरी थ्री है, तो इसके अंदर हम यहाँ पे एक लेवल वन को इंसर्ट करेंगे, लेवल वन। तो यहाँ पे अगेन आपको ध्यान रखना है लेवल की जो स्पेलिंग्स है ली, अदरवाइज आपका यहाँ पे एरर आ जाएगा। तो यहाँ पे लेवल वन आपको देना है। यहाँ पे मैंने स्पेलिंग मिस्टेक कर दी थी, थोड़ा सा बैकवर्ड करके देख सकते हो। देन यहाँ पे हमें क्लिक करना है नेक्स्ट पे, और यहाँ पे अब हमारे को क्वेश्चन की आईडी प्रोवाइड करनी है। तो लेवल वन के अंदर पहला क्वेश्चन होगा ये क्वेश्चन वन, क्विज कैटेगरी थ्री, उसके अंदर लेवल वन और उसका पहला क्वेश्चन। यहाँ पे हम लिखेंगे इमेज लोगो, ये हो गया हमारा इमेज लोगो। यहाँ पे हमने यूआरएल पेस्ट कर दिया, देन ये ए हो गया, देन ये बी हो गया, देन ये सी हो गया, देन ये हमारा डी। इसके बाद यहाँ पे हमारा आंसर, और फाइनली इसके बाद यहाँ पे हम लिख लेंगे क्वेश्चन। स्पेलिंग्स भी आप देखते रहिए जो आप टाइप करें, कभी कभार हम स्पेलिंग हमें पता होता है पर हम टाइपिंग मिस्टेक कर देते हैं, जो कि बहुत बड़ी मिस्टेक बन जाती है प्रोग्रामिंग में। तो यहाँ पे पंपकिन है, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं लाइक पंपकिन, तो pumpkin P U M pump pumpkin है, पम्प पंपकिन के I N pumpkin. तो यहाँ पे तीसरे वाले को मैंने करेक्ट रखा है। देन यहाँ पे लिख लेते हैं कद्दू, थोड़ा सा फनी बनाने के लिए कद्दू लिख लेते हैं। यहाँ पे वेजिटेबल लिख लेते हैं कि कोई भी वेजी वेजिटेबल है। एंड देन यहाँ पे लिख लेते हैं लाइक वेजी वेजी या कुछ भी, या फ्रूट लिख लेते हैं। और ये हो गया यहाँ पे फ्रूट। एंड देन यहाँ पे क्वेश्चन की वैल्यू लिख लेते हैं, guess the pump guess the picture. तो ये यहाँ पे हमारा हो गया है, हमने लोगो भी पेस्ट कर दिया क्वेश्चन वन लेवल वन जो कि कैटेगरी थ्री का है। देन यहाँ पे क्लिक करेंगे हम सेव पे, एंड देन आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारी कैटेगरी थ्री है उसके अंदर भी लेवल एंटर हो गया। अगर आपको यहाँ पे कैटेगरी टू के अंदर एक और लेवल एंटर करना है तो आपको यहाँ पे स्टार्ट कलेक्शन पे क्लिक करना है। तो कैटेगरी टू पे आते हैं और यहाँ पे एक और हम लेवल को एंटर करते हैं। तो स्टार्ट कलेक्शन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम टाइप करते हैं लेवल टू, कैटेगरी टू का लेवल टू, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। इसके अंदर का एक और क्वेश्चन हमें यहाँ पे एंटर करना है, क्वेश्चन यहाँ पे हम एंटर करेंगे। अब इसके अंदर क्योंकि हम लेवल टू है तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन होगा ये। देन यहाँ पे हम एंटर करते हैं, ये हो गया हमारा image logo. And then finally यहाँ पे हम A then B then C यहाँ पे करेंगे और ये डी होगा हमारा, not D S, it's actually D. और यहाँ पे हम कर देंगे आंसर।
स्पेलिंग्स आप अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ, स्पेलिंग्स आप ध्यान से देखिए यहाँ पे, जो कि कभी कभार टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है, क्योंकि एक बार चेंजेस में नोड डिलीट करके यहाँ पे काम होएगा। तो कैटेगरी टू का लेवल टू है, उसके अंदर पहला क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हमने बर्ड की एक इमेज फैच की थी, तो इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, copy image address and then यहाँ पे लाके इसको हम पेस्ट कर देते हैं और यहाँ पे वैल्यू हम एंटर कर देते हैं। तो ए को यहाँ पे कलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम ट्वीट ट्विटर ट्विटर बर्ड है वैसे तो ये, तो हम यहाँ पे बर्ड ही लिख लेते हैं। तो आंसर वन हम यहाँ पे करेक्ट कर देते हैं और question guess the bird image, guess the guess the image यहाँ पे कर लेते हैं। एंड फाइनली यहाँ पे हमारा जो बी ऑप्शन है इसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं लाइक फ्लाई, और लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए लिख लेते हैं ट्विटर, ट्वीट, तो ट्विटर लिख लेते हैं, ट्विटर बर्ड है तो ट्विटर छोड़ देते हैं यार, ऐसे ज़्यादा भी नहीं। बर्ड्स, यहाँ पे हम बर्ड ही, यहाँ पे ब्लू बर्ड लिख लेते हैं। और यहाँ पे हमने एंटर गलती से मैंने प्रेस कर दिया, तो यहाँ पे वैल्यू एक और एंटर नहीं हो पाई डी की, तो मैंने यहाँ पे एंटर प्रेस कर दिया था। तो यहाँ पे आते हैं, इसकी वैल्यू यहाँ पे भी हम एंटर कर सकते हैं, तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। गलती से मेरे से एंटर दब गया, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं एंग्री बर्ड, बिकॉज क्योंकि इसने मुझे एंग्री कर दिया। तो यहाँ पे हम इस पर क्लिक कर देते हैं अपडेट पे। तो ये हमारा लेवल टू के अंदर क्वेश्चन वन इंसर्ट हो गया, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। ये इस लेवल वन के अंदर भी एक ही दो क्वेश्चन हमने इंसर्ट किए थे कैटेगरी के अंदर, ठीक है गाइस। एंड देन वापस आते हैं हमारी कैटेगरी के अंदर, तो इसके अंदर हमने थ्री क्वेश्चन इंसर्ट किए हैं, इसके अंदर वन, एंड हमने कैटेगरी के अंदर अभी एक ही लेवल एंटर किया, उसके अंदर सिर्फ एक ही क्वेश्चन। तो ये जितनी भी कैटेगरीज हैं बाकी की, ये आपके लिए होमवर्क है, आपके लिए लाइक सेल्फ प्रैक्टिस है, आप इसे एंटर करिए, क्योंकि अगर मैं सभी एंटर करूंगा और स्क्रीन कास्ट बेस्ड वीडियो बनाऊंगा तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो काफ़ी सिंपल है, ज़्यादा कुछ मुश्किल नहीं है। आप ये देख सकते हो ये सारी हमारी कैटेगरीज थी, ये सारा मैंने आपको एंटर करना सिखाया, सारा कुछ मैंने आपको इस वीडियो में बताया। तो मैंने आपको पहले कहा था कि ये जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा लंबी होने वाली है, सो दैट इज़ वाई इस वजह से वीडियो लंबी थी, क्योंकि इसके अंदर हमें डेटा एंट्री का पार्ट था जो कि काफ़ी हमें केयरफुली करना था। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और ये सीरीज आपको अच्छी लग रही है तो जरूर आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि मेरा चैनल को सपोर्ट मिल सके। और चैनल पर नए हो गाइस तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। Thank you for watching and I will see in the next video.